आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GM study में। आज के वीडियो में हम लोग class 12th history का भक्ति सूफी परंपराएं जो चैप्टर है उससे वन मार्क्स वाले क्वेश्चन, यानी एक शब्द में जो उत्तर देना है और एक लाइन में जो उत्तर देना है वो किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, वो सारे क्वेश्चन इस वीडियो में करने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो को जरूर देखिएगा, आखिरी तक देखिएगा, ठीक है, आपको फायदा होने वाला है। क्या पता ये एग्जाम शायद एग्जाम में आ जाए, तो वीडियो को देख लीजिएगा, पाँच दस मिनट में आपका भला हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, इस वीडियो में यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, देखिए यहाँ पर कुछ प्रमुख तिथियाँ हैं और घटनाएं हैं, इसको आप लोग खुद से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इसका पीडीएफ हम आपको दे देंगे, हम वीडियो में कहीं भी आपको बता देंगे कि पीडीएफ आपको कैसे और किस प्रकार मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये प्रमुख तिथियाँ हैं जिससे भी एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। और यहाँ पर देखिए ये वर्ड है, ठीक है, यानी यहाँ पर लिखा हुआ जैसे मार्ची, तो इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। ये सारे वर्ड से भी क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं बहुत सारे, ठीक है। यहाँ से मैं आपको क्वेश्चन करवाने वाला हूँ जो परीक्षा में बहुत उपयोगी है, यानी आपका प्रश्न एग्जाम में आ सकता है परीक्षा के लिए। और ये वन लाइन वाले क्वेश्चन है सारे, ये सारे क्वेश्चन करने वाले। यहाँ पर आप देखिए टोटल कितने क्वेश्चन है, चालीस क्वेश्चन है। तो इस वीडियो में चालीस क्वेश्चन करने वाले, तो वीडियो भले लंबा हो लेकिन आप लोग पूरा जरूर देखिएगा, फायदा आपको होने वाला है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। तो यहाँ पर देखिए आपका ये पहला जो प्रश्न है ये क्या है आपका, सूफी शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है। तो उत्तर है आपका सूफी शब्द की उत्पत्ति सफ़ा शब्द से हुई है, ठीक है, यानी सा से सूफी, सा से सफ़ा, इंपॉर्टेंट है और आराम से याद हो गया। आगे क्वेश्चन है, मोक्ष प्राप्ति के तीन प्रमुख कौन से मार्ग बताए गए हैं। उत्तर है आपका ये तीन मुख्य मार्ग कर्मयोग, दूसरा है ज्ञान योग और तीसरा है भक्ति योग। तीसरा नंबर क्वेश्चन है, सूफी सिलसिले किन दो वर्गों में बटी हुई है यानी विभाजित है। उत्तर आपका सूफी सिलसिले मुख्यतः बा शरिया और बेशरिया इन दोनों वर्गों में विभाजित हुई है। तो एक में बा लगा देना है और एक में बे लगा देना है, दोनों क्या है, शरिया है। कौन सा चीज बटा हुआ है, सूफी सिलसिले बटे हुए। आगे क्वेश्चन नंबर फोर्थ है आपका, बा सरिया का अर्थ बताइए। अब यहाँ पर बा सरिया का अर्थ समझते हैं। बा सरिया वे है जो इस्लामी विधान यानी शरा को मानकर चलते हैं, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, बेशरा यानी बेशरिया से क्या तात्पर्य है। बाशरिया के बारे में पता चल गया, अब हम लोग जानते हैं बेशरिया के बारे में। बेशरिया वे है जो शरिया में बंधे हुए नहीं थे। भारत में दोनों सिलसिले मिलते हैं। वे शरिया अधिकतर सूफी संत थे, उन्होंने अपने मत नहीं चलाए थे, लेकिन फिर भी जनता काफ़ी लोकप्रिय थे। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका, भारत के प्रमुख चार सिलसिलों का नाम बताइए। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या है, यानी चार टोटल कौन से सिलसिले हैं। तो पहला आपका चिश्ती सिलसिला, दूसरा आपका सुहरवार्दी सिलसिला, तीसरा आपका कादरी सिलसिला, चौथा आपका नक्शवादी सिलसिला। क्वेश्चन नंबर सेवन आपका, भारत में चिश्ती सिलसिला की स्थापना का श्रेय किसे जाता है। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, तो इसका जो उत्तर है वो आपका ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को भारत में चिश्ती सिलसिला की स्थापना का श्रेय जाता है, ठीक है। यानी इनका जो दरगाह अजमेर शरीफ में है ख्वाजा गरीब नवाज, उन्हीं के बारे में बात की गई है, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं।
ख्वाजा मोइनुद्दीन भारत कब आए थे? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसका उत्तर क्या है? ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में भारत आए थे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। क्वेश्चन नंबर नाइन है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भारत के किस शहर में बस गए? उत्तर आपका अजमेर में बस गए थे। बहुत ही सिंपल है। क्वेश्चन नंबर दस है आपका, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की मृत्यु कब हुई थी? तो इसका जो उत्तर है वो आपका बारह सौ तेईस में उनकी इक्यासी वर्ष की उम्र में मृत्यु हो गई थी, यानी वो इक्यासी वर्ष जिए थे और बारह सौ तेईस ईस्वी में उनकी मृत्यु हो गई थी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, सुहरावर्दी सिलसिला भारत में कब प्रचलित हुआ? तो उत्तर आपका सुहरावर्दी सिलसिला तेरहवीं से चौदहवीं शताब्दी में भारत में प्रचलित हुआ। क्वेश्चन नंबर बारह आपका, सुहरावर्दी सिलसिला के मुख्य संत कौन थे? तो उत्तर आपका शेख शहाबुद्दीन सुहरावर्दी और हमीदुद्दीन नागिरी अधिक प्रसिद्ध संत हुए। क्वेश्चन नंबर तेरह आपका, भक्ति आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य क्या था? उत्तर आपका असमानता, ऊंच नीच, अमीर गरीब और छोटे बड़े की भावना को समाप्त करना भक्ति आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य था। क्वेश्चन फोर्टीन आपका, महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन के प्रवक्ताओं में किसका नाम विशेष उल्लेखनीय है? उत्तर है आपका संत नामदेव का नाम विशेष रूप से उल्लेखनीय है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपका, रामानुजाचार्य कौन थे? तो उत्तर है आपका वे दक्षिण भारत में भक्ति आंदोलन के महान प्रचारक थे। सोलह नंबर है, रामानुजाचार्य किस ईश्वर का आराधना करते थे? उत्तर आपका रामानुजाचार्य विष्णु को ही ईश्वर मानते थे और उन्हीं की पूजा करते थे तथा उनका विष्णु आनंदी और अनंत था। क्वेश्चन नंबर सत्रह आपका, रामानंद कौन थे तथा उनका जन्म कब और कहाँ हुआ था? उत्तर आपका रामानंद रामानुजाचार्य के शिष्य थे। कौन थे? रामानुजाचार्य के शिष्य थे। कौन? रामानंद। याद रखिएगा दोनों का रामा रामा वर्ड से नाम है। उनका जन्म बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था और प्रयाग के एक ब्राह्मण परिवार में हुआ। क्वेश्चन नंबर अठारह आपका, बंगाल में भक्ति आंदोलन के प्रसार में किसका विशेष योगदान रहा? उत्तर है आपका जयदेव और चैतन्य महाप्रभु का बंगाल में भक्ति आंदोलन के प्रसार में विशेष योगदान रहा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है आपका, बंगाल के शासक लक्ष्मण सेन के दरबार में पांच रत्नों में की गिनती की जाती थी? तो उत्तर आपका जयदेव की। क्वेश्चन नंबर बीस है आपका, पीर और मुरीद शब्द का क्या अभिप्राय है? उत्तर आपका सूफी मत में पीर का अभिप्राय उस्ताद व गुरु से है और मुरीद का शिष्य या चेला से है। यानी जो पीर होते हैं वो उस्ताद होते हैं, ठीक है, और जो मुरीद होते हैं वह उनके चेले होते हैं, जो उनके बातों को अमल करते हैं या उनके द्वारा जो बातें बताए जाते हैं उन्हीं को मानते हैं और उन्हीं के रास्ते पर चलते हैं। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, सभा शब्द से क्या अभिप्राय है? उत्तर आपका पंद्रहवीं शताब्दी में धार्मिक सभाओं को सभा कहा जाता था। इन सभाओं का आयोजन प्रसिद्ध सूफी संत निजामुद्दीन औलिया किया करते थे। क्वेश्चन नंबर बाईस है आपका, नाथपंथी शब्द से क्या अभिप्राय है? उत्तर आपका नाथपंथी वे लोग होते थे जो अपने गुरु गोरखनाथ के शिष्य मानते थे। वे स्थान स्थान से भिक्षा मांगकर अपना जीवन यापन करते थे। तेईस नंबर क्वेश्चन है, मीराबाई कौन से मत की अनुयायी थी? उत्तर आपका मीराबाई विष्णु भक्त कृष्ण के समुदाय की अनुयायी थी। क्वेश्चन नंबर चौबीस आपका, दक्षिण भारत और उत्तरी भारत के भक्ति आंदोलनों के बीच की कड़ी किसको कहा जाता है? उत्तर आपका रामानंद स्वामी को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस आपका, सूफी मत के दो प्रसिद्ध संतों के नाम बताइए। उत्तर आपका मोइनुद्दीन चिश्ती और बाबा फरीद। छब्बीस नंबर क्वेश्चन आपका, सूफी सिलसिलों को कितने भागों में विभाजित किया गया था? उत्तर आपका इनको दो भागों में विभाजित किया गया है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस आपका, महाराष्ट्र के तीन प्रसिद्ध संतों के नाम बताइए। उत्तर आपका तुकाराम, एकनाथ और संत ज्ञानेश्वर। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस आपका, गुरु नानक के प्रथम उत्तराधिकारी कौन थे? उत्तर आपका गुरु अंगद गुरु नानक के प्रथम उत्तराधिकारी थे, ठीक है। उन्होंने इनके उपदेशों एवं शिक्षाओं का गुरुमुखी लिपि में विकास किया तथा इनके प्रचार के लिए अनेक केंद्रों की स्थापना की। क्वेश्चन नंबर उनतीस आपका, मणिक चक्कार किस भगवान के अनुयायी थे और किस भाषा में भक्ति गान की रचना करते थे? उत्तर आपका मणिक चक्कार शिव के अनुयायी थे और तमिल के भक्ति गान की रचना करते थे। तीस नंबर क्वेश्चन आपका, भक्ति परंपरा के दो मुख्य वर्ग कौन से हैं? उत्तर आपका भक्ति परंपरा के दो मुख्य वर्ग निम्नलिखित है। पहला क्या है? सगुन, दूसरा क्या है? निर्गुण। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, सगुन में किन की आराधना होती है? उत्तर आपका सगुन में शिव, विष्णु तथा उनके अवतार व देवियों की आराधना होती है, जिनकी मूर्त रूप से अवधारणा होती है। बत्तीस नंबर आपका, निर्गुण में किन की उपासना की जाती है? उत्तर आपका निर्गुण में भक्ति परंपरा में अमूर्त निराकर ईश्वर की उपासना की जाती थी। क्वेश्चन नंबर तैंतीस आपका, अलवार किस देवता की भक्ति में तमन्य रहते थे? उत्तर आपका अलवार विष्णु की भक्ति में तमन्य रहते थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में आ सकता है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस आपका, नयनार किस देवता की भक्ति गान करते थे? उत्तर आपका नयनार शिव की भक्ति गान करते थे, यानी अलवार विष्णु की और नयनार शिव की। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, अलवार संतों के एक मुख्य काव्य संकलन का नाम लिखिए। तो उत्तर आपका नल चिरा दिव प्रबंधम। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है आपका, त्वरम क्या है? उत्तर आपका दसवीं शताब्दी में आधार सौदर और सुंदसर की कविताएं तौरम नामक संकलन में रखी गई, जिनमें कविताओं का संगीत के आधार पर वर्गीकरण हुआ। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है आपका, तमिल भक्ति रचनाओं की एक मुख्य विषय वस्तु क्या है? उत्तर आपका तमिल भक्ति रचनाओं की एक मुख्य विषय वस्तु बौद्ध और जैन धर्म के प्रति उनका विरोध है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है आपका, चोल सम्राटों ने किन तीन प्रसिद्ध स्थलों पर मंदिर बनवाए? उत्तर आपका चिदम्बर, दूसरा आपका तंजावुर और तीसरा आपका गंगकोंडा चोलपुर में, ठीक है। आगे क्वेश्चन है आपका, लिगायत समुदाय विशेष रूप से किस क्षेत्र में कहाँ रहते हैं? उत्तर आपका कर्नाटक में। लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, लिगायतों की कोई दो विशेषताओं को लिखिए। तो उत्तर आपका पहला विशेषता है लिगायत श्राद्ध संस्कार का पालन नहीं करते और अपने मृतकों को विधि पूर्वक दफनाते हैं। दूसरा आपका, लिगायतों ने जाति के अवधारणा और कुछ समुदायों के दूषित होने की ब्राह्मणीय अवधारणा का विरोध किया। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो से आपको लाभ 100% मिला होगा। तो जो भी नए व्यूअर है जो मेरे वीडियो को आखिरी तक देखें तो प्लीज़ इसी तरह वीडियो को हमेशा पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको बेनिफिट हमेशा हो सके। आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड।